5th class हमें दिया हुआ है के हमारे पास 2 fractions हैं, हमने बताना है के कौनसी fraction बढ़ी है और कौनसी छोटी है, मैं आपको example 1 करा रहा हूँ, page number 95, ध्यान से सुनना, page number 95, example 1, हमारे पास 2 fractions हैं, एक है हमारे पास 2 over 3, दूसरी है 4 over 9, हमने बताना है के कौनसी fraction बढ़ी है और कौनसी fraction, हमने बताना बढ़ी है कौनसी छोटी है, तो हम क्या करेंगे, इसका numerator इसका denominator इसको multiply कर लेंगे इस side में 2 into 9 is equal to 18, 4 into 3 इसको इसके साथ multiply करके इस जलिखेंगे, इसको इसके साथ multiply करके इधर answer लिखेंगे, 4 x 3 is equal to 12, अब 18 जो है, वो बड़ा है, और 12 छोटा है, इसका मतलब, जो बटा 3 जो है, वो greater than 4 over 9, समझ आ गई, यानि के हमने क्या करना है, ऐसे cross multiplication कर लेना, और इसको इधर से multiply करके इधर लिखना है, इसको इधर multiply करके इस side लिखना है, इस side लिखना जो अंसर है, इस fraction का है, और इधर बड़ा अंसर इस fraction का है, ठीक है, और जिधर का अंसर बड़ा होगा, वो बड़ी fraction बड़ी होगी, अगर ये दोनों multiply सेम आते हैं, दोनों multiply अगर सेम आते हैं, तो दोनों fraction आपकी ब्राबर हैं, तो ये आपने इसके असाब से exercise 4.3 के all sums करने हैं, ये आपका homework है, exercise 4.3 आपने सारी करनी है, थोड़े से sum है, उसमें दो-दो fraction दी हुई हैं, उसको पढ़ना है, उसको देखना है, उसको cross notification से solve करके, जो बड़ा है, अगर दोनों आते हैं, ये आते हैं,